छोटे बड़े सभी को पसंद आने वाले क्रिस्पी स्वीट कॉर्न। नमस्कार, मैं हूँ सोमाश्री विश्वास और आज हम बनाएँगे स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले लूँगी दो cup boiled sweet corn. Sweet corn में टेस्ट के लिए हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और इस पे डालेंगे लाल मिर्च एक चौथाई टीस्पून। कॉर्न को अच्छे से कोट करने के लिए मैं डालूँगी एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर। अब मैं सारे सामग्रियों को अच्छे से मिला लूँगी ताकि मेरे कॉर्न खिले खिले बने। तेल अब गर्म हो चुकी है। अब मैं इस पे थोड़ा थोड़ा करके कॉर्न डालूँगी और इसे हल्के आंच में तीन मिनट के लिए पकाऊँगी। हल्के आंच में शुरुआत में पकाने से कॉर्न फटने का डर नहीं होता है और ये अच्छी तरह से अंदर से पक भी जाता है, इसीलिए इसे लो फ्लेम पे पकाना ज़रूरी होता है। कुछ देर बाद हल्के हाथों से कॉर्न को हिला लूँगी और अभी गैस का फ्लेम हाई कर लूँगी। कॉर्न एक मिनट तक पकने के बाद golden brown हो चुका है। देखिए कितना अच्छा खिला खिला लग रहा है। अभी मैं इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लूँगी। फ्राई होने के बाद कॉर्न इस तरह से दिखेगा। फ्राइड कॉर्न में मैंने मिलाया है spring onion, यह ऑप्शनल है, कुछ कटे हुए प्याज और इस पे मैं मिलाऊँगी कुछ कटा हुआ मिर्च और साथ ही इस पे मैं डालूँगी धनिए के पत्ते और सभी चीज़ों के साथ मैं मिला दूँगी lemon juice कुछ बूंदे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। टेस्टी स्वीट कॉर्न रेसिपी बिल्कुल तैयार है, इसको ट्राई ज़रूर करिए। Thank you.